आज भी हमारे देश में कई लोग ऐसे हैं जो मानते हैं कि अंग्रेजों ने ही भारत का विकास किया है। अगर अंग्रेज नहीं आते तो भारत एक पिछड़ा हुआ देश होता। आपके आसपास या आप खुद भी ऐसा मानते हैं तो आज आपकी या जो लोग ऐसा मानते हैं उनकी आंखें खुलने वाली है कि हकीकत क्या है। अंग्रेजों के ज़माने की कहानियां तो आपने बहुत सुनी होगी। लगभग दो सौ सालों के अपने राज में अंग्रेजों ने भारत को बेहिसाब दर्द दिए। सोने की चिड़िया कहलाने वाले भारत देश को ऐसी स्थिति पर लाकर खड़ा कर दिया कि अब यहाँ की अर्थव्यवस्था को ठीक ठीक बनाए रखने के लिए भी कर्ज लेने की नौबत आ जाती है। आज रुपए की कीमत भी गिर गई है, जो ब्रिटिश राज में एक रुपया बराबर एक डॉलर हुआ करता था, अब वो सत्तर रुपए पार कर चुकी है। आप में से कई भारतीय लोगों को पता है कि भारत की संपत्ति को कई विदेशी लुटेरे लूट कर ले गए थे और शशि थरूर ने तो इसके ऊपर एक किताब भी लिखी है, the Inglorious Empire, what the British did to India. लेकिन फिर भी कई सवाल आज भी जिंदा है कि अंग्रेज आखिर कितना पैसा भारत से लूट कर ले गए, ब्रिटिश अफसरों की क्या वर्किंग टेक्निक थी, उन्होंने क्या लूटा और क्या हुआ इसका नतीजा। इन सभी सवालों का जवाब कुछ हद तक अब मिल गया है। अब हमारे पास एक फिगर है कि आखिर कितना पैसा अंग्रेज हमारे देश से लूट कर ले गए और ये फिगर किस तरह से तय हुआ वो भी बताएंगे। और ये कोई मेरी मनगढ़ंत कहानी नहीं है, बल्कि भारत की जानी मानी अर्थशास्त्री उत्सा पटनायक ने इसकी पड़ताल की है। उन्होंने हाल ही में एक रिसर्च पेपर लिखा है जो कोई फेक पेपर नहीं है, क्योंकि पटनायक के इस पेपर को कोलंबिया यूनिवर्सिटी प्रेस ने पब्लिश किया है, जिसका मतलब इस पेपर में जो बताया गया है वो बिल्कुल हकीकत है। और इससे पहले किसी भी रिसर्च रिपोर्ट में ब्रिटिश काल के कामकाज पर इतने गहरे तरीके से विश्लेषण नहीं किया गया है। तो आज का ये वीडियो जरूर देखिए, वरना आप हमेशा यही मानेंगे कि अंग्रेजों ने ही भारत का विकास किया था। अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अंग्रेजों ने भारत का विकास नहीं बल्कि भारत ने अंग्रेजों का विकास किया था। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। अगर आपको इस तरह के अजीबो गरीब वीडियो देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि तभी आपको हमारा नया वीडियो मिल पाएगा। भारत के अर्थशास्त्री उत्सा पटनायक ने जो रिसर्च पेपर तैयार किया है उसका आधार बीती दो शताब्दियों का डेटा है। उत्सा पटनायक ने लगभग सभी पहलुओं की बारीकी से जांच की है और यह निष्कर्ष निकाला है कि अंग्रेज भारत से पैंतालीस ट्रिलियन डॉलर की संपत्ति लूट कर ले गए हैं।
अब आपकी आंखें पकड़ कर रखना, कहीं फूट न जाए, क्योंकि भारतीय रुपए में यह संपत्ति लगभग कुछ इतने रुपए होती है, यानी बत्तीस लाख अरब रुपए के आसपास। और यह संपत्ति साल सत्रह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ अड़तीस के बीच हुई घटनाओं के आधार पर तय हुई है। और पैंतालीस ट्रिलियन डॉलर असल में इतना ज्यादा है कि यह यूनाइटेड किंगडम की जी डी पी से सत्रह गुना ज्यादा है। अब आपके दिमाग में एक सवाल पैदा हुआ होगा कि यह कैसे मुमकिन हो पाया इतनी बड़ी रकम का बाहर जाना। तो यह सब कुछ ट्रेड सिस्टम के आधार पर हुआ। औपनिवेशिक काल के पहले ब्रिटेन भारत से कई तरह का सामान खरीदा करता था। इसमें कपड़े और चावल प्रमुख थे। भारतीय व्यापारी को अंग्रेजों की तरफ से कीमत भी उसी तरह से मिलती थी जिस तरह से अंग्रेज अन्य देशों में व्यापार करते थे, यानी चांदी के रूप में। पर साल सत्रह सौ पैंसठ के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी के विकास के साथ ही भारतीय व्यापार पर उनका एक सत्र राज हो गया और राज कायम हो जाने के बाद उनका असली खेल शुरू हुआ। उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में कई तरह के कर लगाए। खासकर ये कर भारतीय व्यापारियों पर लगाए गए और साथ ही साथ भारत के आम नागरिकों पर भी। इन करों का असर यह हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी की आमदनी बढ़ने लगी। अब यहां से ध्यान से समझना, जिस कर की वजह से कंपनी की आमदनी बढ़ी थी उसी आमदनी का एक तिहाई हिस्सा अंग्रेज भारतीय व्यापारी से सामान खरीदने के लिए करते थे। आप समझे, यानी जो कर भारतीय व्यापारी अंग्रेज को देते थे उसका ही एक हिस्सा भारतीय व्यापारी के सामान खरीदने के लिए खर्च कर दिया जाता था। यानी कि भारतीय सामान को अंग्रेज फ्री में इस्तेमाल करते थे। उसके लिए अंग्रेजों ने अपनी जेब से कभी पैसे ही नहीं दिए। भारतीय इतिहास में यह एक बहुत बड़ा स्कैम हो गया, क्योंकि यह किसी स्कैम की तरह ही तो था। भारतीय व्यापारी इसके बारे में सोच भी नहीं सकते थे, क्योंकि जो अंग्रेज एजेंट भारतीय व्यापारी से टैक्स लेने आता था वो कुछ खरीदता नहीं था, सिर्फ टैक्स लेकर चला जाता था। और जो अंग्रेज एजेंट सामान खरीदने आता था वो टैक्स देता नहीं था। इसलिए मैंने शुरू में कहा था कि इससे पहले किसी भी रिसर्च रिपोर्ट में ब्रिटिश काल के कामकाज पर इतने गहरे तरीके से विश्लेषण नहीं किया गया था। इसके बाद रिसर्च पेपर में लिखा है कि जो भी सामान अंग्रेजों द्वारा भारत से लिया जाता था उसे सस्ते दामों पर व्यापारियों के दिए गए टैक्स के पैसों से ही खरीदा जाता था। फिर इस सामान को ब्रिटेन में इस्तेमाल किया जाता था और वहीं से बचा हुआ सामान बाकी देशों में एक्सपोर्ट कर दिया जाता था। यानी फ्री का सामान इस्तेमाल भी किया जाता था और बेचा भी जाता था। और भारत से मिले फ्री के सामान के निर्यात के कारण ब्रिटेन को यूरोप के बाकी देशों से बहुत ज्यादा मुनाफा होने लगा। इसके साथ ही ब्रिटेन के औद्योगिकरण के चलते लोहा, टार, इमारती लकड़ी आदि का उपयोग बहुत ज्यादा होने लगा। और एक तरह से देखा जाए तो ब्रिटेन के औद्योगिकरण में भारत से की गई चोरी का अहम हाथ है। अगर वो फ्री का सामान नहीं होता तो ब्रिटेन की तरक्की इतनी ज्यादा कभी नहीं हो पाती।
सस्ते दाम पर खरीदे गए सामान को ज्यादा दामों में बेचकर ब्रिटेन ने न सिर्फ सौ प्रतिशत प्रॉफिट कमाया बल्कि उस पर और भी ज्यादा रेवेन्यू कमाया। जब ब्रिटिश राज भारत में अठारह सौ सत्तावन तक पूरी तरह से लागू हो गया, उस समय नया टैक्स एंड बाय सिस्टम लागू किया गया। इसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का काम कम हो गया और भारतीय व्यापारी खुद एक्सपोर्ट करने के लिए तैयार हो गए। लेकिन उस पर भी ब्रिटिश राज ने ध्यान रखा कि जो भी आय और मुनाफा हो वो सीधा ही लंदन जाए, ना कि इन भारतीय व्यापारियों के पास। अब आगे बात करेंगे कि कैसे भारतीय व्यापारियों का मुनाफा ब्रिटेन तक पहुंचाया जाता था। तो उस समय कोई भी भारतीय व्यापारी अगर विदेश में व्यापार करना चाहता था तो उसे खास काउंसलिंग बिल का इस्तेमाल करना होता था। यह एक अलग पेपर करेंसी होती थी जो सिर्फ ब्रिटिश क्राउन द्वारा ही ली जा सकती थी। जब भारतीय व्यापारियों के पास ये बिल जाते थे तो उन्हें इस बिल को अंग्रेजी सरकार से कैश करवाना होता था। इन बिल को कैश करवाने पर उन्हें रुपयों में पेमेंट मिलती थी। ये वो पेमेंट होती थी जो भारतीय व्यापारियों द्वारा दिए गए टैक्स द्वारा इकट्ठा की गई होती थी, यानी व्यापारियों का पैसा ही उन्हें वापस दिया जाता था। इसका मतलब बिना कोई खर्च अंग्रेजी सरकार के पास सोना और चांदी आ जाता था और व्यापारियों को लगता था कि यह पैसा उनका कमाया हुआ है। और कितने बड़े अफसोस की बात है कि यह लंदन में जो सारा सोना चांदी इकट्ठा हो गया वो सीधे भारतीय व्यापारियों के पास आना चाहिए था, लेकिन अंग्रेजों ने ऐसा नहीं होने दिया और भारतीय व्यापारी इतने भोले थे कि उन्हें इस बात का कभी पता ही नहीं चला। इस पूरे करप्ट सिस्टम का असर यह हुआ कि भले ही पूरी दुनिया के सामने भारत बेहद अच्छा व्यापार कर रहा था और बेहद अच्छा मुनाफा कमा रहा था, जो अगले तीन दशकों तक देश को चला सकता था, पर भारत के राजसी खजाने और वित्तीय कागजों में देश कंगाल हो रहा था, क्योंकि भारत की असली कमाई ब्रिटेन लूट कर ले जा रहा था। और इन्हीं खातों का हवाला देकर ब्रिटेन के लिए दिखाया जाता था कि भारत एक अतिरिक्त भार की तरह है, लेकिन अगर सच्चाई को देखें तो यह बिल्कुल उल्टा है। भारतीय खजाने में कुछ ना होने के कारण भारत के पास और कोई चारा नहीं था और उसे अपने आयातों के लिए ब्रिटेन से उधार लेना पड़ता था। पूरी भारतीय आबादी इसके कारण कर्जदार होती जा रही थी। जो पैसा ब्रिटेन ने भारत से चुराया उसे अंग्रेजों ने हिंसा के लिए इस्तेमाल किया। साल अठारह सौ चालीस में सैनिक घुसपैठ और अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह आंदोलन को दबाने का तरीका निकाला गया और उनका पैसा भी भारतीयों के द्वारा दिए गए कर से ही लिया गया था। और जानकर आपको आश्चर्य होगा कि भारतीय मुनाफे से ही ब्रिटेन अन्य देशों से जंग का खर्च निकालता था, इसलिए वह पहले विश्व युद्ध में जीतने वाले देशों में शामिल था। इतना ही नहीं, ब्रिटेन जो भी पैसा भारत से ले जाता था या जो भी सामान ले जाता था उसका इस्तेमाल अन्य देशों के विकास के लिए भी करता था, जैसे कनाडा, ऑस्ट्रेलिया। ऐसे में न सिर्फ ब्रिटेन ने अपने औद्योगिकरण का विकास किया बल्कि कई देशों के विकास के लिए उन पैसों का इस्तेमाल किया जो भारत से चुराया गया था।
अब अर्थशास्त्री उत्सा पटनायक ने इस आंकड़े की गणना कैसे की कि पैंतालीस ट्रिलियन डॉलर अंग्रेज भारत से चुरा कर ले गए हैं? तो उत्सा पटनायक ने अपने रिसर्च में भारतीय अर्थव्यवस्था के चार अहम पड़ाव पर गौर किया है। साल सत्रह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ अड़तीस के बीच में अलग अलग तरह से भारत से लूटा गया पैसा। इसके बाद गणना की गई और जो अनुमान निकल कर आया उस पर पाँच प्रतिशत कर लगाया गया, जिसे मार्केट रेट से कम ही माना गया। और इन सभी आंकड़ों की बारीकी से जांच करने के बाद पटनायक इस नतीजे पर पहुंची कि Britain ने कुल एक सौ नब्बे सालों में चौवालीस पॉइंट छह ट्रिलियन डॉलर भारत से चुराए हैं और इसमें वो कर्ज शामिल नहीं है जो ब्रिटिश राज के दौरान भारत पर पड़ा था। ये बेहद दुखद आंकड़े हैं, लेकिन इसमें भी अभी कर्ज जोड़ा नहीं गया और Britain ने भारत की कितनी संपत्ति लूटी इसका कोई आंकलन ठीक तौर पर नहीं किया जा सकता। अगर इस पूरे पैसे को भारत अपने विकास में लगाता और जिस कर को Britain को दिया गया उसे भी भारत में लगाया जाता, जैसा कि जापान ने किया, तो यकीन मानिए आज भी भारत सबसे ताकतवर देशों की श्रेणी में आता और सदियों की गरीबी दूर हो सकती थी। अब इस बात का आपको पता क्यों नहीं है? क्योंकि इस पूरे मामले को दबाने की बहुत कोशिश की गई है। एक इतिहासकार नायल फर्ग्यूसन का कहना है कि Britain ने भारत को विकास की ओर अग्रसर किया और इतना ही नहीं, Britain के पूर्व प्रधानमंत्री डेविड कैमरून कहते हैं कि ब्रिटिश राज ने भारत की मदद की है। यहां तक कि साल दो हज़ार चौदह में किए गए यूगो पोल के अनुसार पचास प्रतिशत ब्रिटिश लोग मानते हैं कि Britain का राज भारत के लिए बेहतर था। तो इनको भारतीय लोगों का एक सवाल है कि दो सौ साल के ब्रिटिश राज में भारत की आय में बढ़त क्यों नहीं हो सकी? यहां तक कि उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम पड़ाव में भारत की आय पहले से भी आधी हो गई थी। यानी जिस तरह से पटनायक का काम दिख रहा है वो बताता है कि Britain ने भारत को नहीं बल्कि भारत ने Britain को दिए गए पैसों से उसका विकास हुआ था। इस हिसाब से तो अभी Britain को माफी मांगनी चाहिए भारत से, लेकिन इसका उल्टा वहां के लोग तो ये मानते हैं कि ब्रिटिश ना होते तो भारत का विकास ही नहीं हो पाता। तो मैं चाहता हूं कि पटनायक के इस काम को पूरे देश में फैला दीजिए। अगर देश की जनता को इस बात का पता नहीं चला तो पटनायक की मेहनत मिट्टी में मिल जाएगी। इसलिए आपके सभी ग्रुप में ये वीडियो फैल जाना चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप लाइक करेंगे तो हमारा मनोबल बढ़ेगा। और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।